ओम शान्ति अम्रित वेले का महत्व और बाप दादा की शिक्षाएं तो आश बाबा ने कहा जितना अम्रित वेले का महत्व रखेंगे उतना महान बनेंगे बाप जानते हैं, बच्चे मेहनत भी बहुत करते हैं, त्याग भी किया है, सेहन भी बहुत करते हैं लेकिन जिससे सनह होता है, उसकी छोटी सी कमजोरी भी देख नहीं सकते हैं सदा स्रिष्ट बनाने की शुब भावना रहती है, इसलिए यह सब देखते, सुनते हुए भी संपन बनाने के लिए इशारा दे रहे हैं बाप दादा सदा बच्चों के साथ हर कदम में सहयोगी हैं और अन्त तक रहेंगे देखो बाबा भगवान अपने बच्चों से यह वाइदा कर रहे हैं कि बाप दादा सदा बच्चों के साथ हर कदम में सहयोगी हैं और अन्त तक रहेंगे बाप को किसी के प्रती घ्रिणा नहीं होती सदैव अपकारी के भी शुब चिन तक हैं इसलिए सदा सहयोग लेते चलते चलो फिर बाबा ने अंडरलाइन किया अमरित वेले का महत्व जान बाप द्वारा वर्दान लेते रहो हर एक बच्चे के साथ सर्व स्वरूपों से सर्व संबंदों से बाप दादा का सदा हात और साथ है अभी ड्रामा अनुसार समय मिला है यह अपना लक समझ समय का लाब उठाओ विनाश की घड़ी के कांटे आप हो कांटे मींस सुई जो घड़ी की सुई होती है एक मिनट वाली सुई एक सेकिन वाली सुई एक घंटे वाली सुई तो बाब ने का कि विनाश के जो घड़ी है उसके कांटे आप हो आपका संपन होना समय का संपन होना है बहुत गहरी और बड़ी बात यह जो बाब ने कहिये है कि आपका संपन होना समय का संपन होना है इसलिए सदा स्वचिंतक और स्वदर्शन चक्रधारी बनो अमरित वेले वर्दान का समय है जितना अमरित वेले का महत्व रखेंगे उतना महान बनेंगे बाबा ने देखो कितना अमरित वेले का महत्व हमको बताया और हमें हमारे स्वयम का महत्व भी बताया कि आप समय की घड़ी के काटे हो अगर आप समपन बनेंगे तभी समय समपन होगा तो अमरित वेले बाबा से वर्दान ले करके स्वयम को समपन बना लो फिर अमरित वेले अपने भाग्ये नशे और खुशी की स्मृती की पॉइंट बाबा ने बताई सभी अमरित वेले दिलखुश मिठाई खाते हो सेवाधारी आत्माएं रोज दिलखुश मिठाई खाएंगी तो दूसरों को भी खिलाएंगी फिर आपके पास दिल शिकस्त की बातें नहीं आएंगी जिग्यासू यह वह बातें लेकर नहीं आएंगे नहीं तो इसमें भी समय देना पड़ता है न फिर यह टाइम बच जाएगा और इसी टाइम में अनेकों को दिल खुश मिठाई खिलाते रहेंगे बहुत सुन्दर बात कई बाबने की अमरित वेले उठते ही अपने आप को कौनसी मिठाई खिलाओ दिल खुश मिठाई बाबने का खिलाओ और दूसरी बात बाबने इसमें कही जैसे बाब जैसा कोई नहीं वैसे आपके भागे जैसा और कोई भागे शाली नहीं ये बात बाबने अंडरलाइन किया है बाब दादा कस नहें अवर्षे समीप लाता है अमरित वेले उठ बाब से रू रुहान करो तो सब परिस्थितियों का हल स्पष्ट दिखाई देगा कोई भी बात हो उसका रस्पॉंस रू रिहान में मिल जाएगा मदुबन वर्दान भूमी से विशेश यह वर्दान लेकर जाना तो और भी लिफ्ट मिल जाएगी जब बाप बैठे हैं बोज़ा उठाने के लिए तो खुद क्यों उठाते जितना हलका होंगे उतना उपर उड़ेंगे अनुभव करेंगे कि कैसे हलके बनने से उच्ची स्टेज हो जाती है बहुत सुन्दर बात कई बाबाने क्योंकि अभी आत्मा बोज़िल है तो वो उड़ नहीं सकती है और जब सारा बोज़ा अमरित वेले बाबा को दे देंगे तो हलके हो जाएंगे और हलके होकर उड़ने से जो उच्ची स्टेज का अनुभव होगा बाबाने का वो आपको और भी आनंद देगा इसलिए अमरित वेले अपने सारे बोज़ बाबा को दे करके स्वयम हलके होकर के उड़ो फिर हैं अमरित वेला और साकार बाब दादा के महावाक के बाबा ने कहा जो बाब का मुख्य फर्मान है अंडरलाइन किया बाबा ने इस बात को बच्चे अमरित वेले उठकर बाब को याद करो इस मुख्य फर्मान को पालन कर सवेरे सवेरे फ्रेश हो मुकरर टाइम पर याद की यात्रा में रहो सपूत वा फर्मान बरदार बनो तब जाकर राजा बनेंगे कपूत बच्चे तो जाडू लगाएंगे तकदीरवान बच्चे सवेरे सवेरे उठकर बाब को बहुत प्यार से याद करेंगे बाबा से मीठी मीठी बातें करेंगे पास्विद ओनर होने का पुरुशार्थ कर स्वयम पो राजाई के लाइक बनाएंगे बाबने फिर अंडरलाइन किया बाब से जितना प्रीत बुद्धी होंगे उतना फिर उच पद पाएंगे इसलिए सवेरे उठकर बहुत प्यार से बाब को याद करना है भल प्रेम के आंसू भी आएं क्योंकि बहुत समय के बाद बाब आकर मिले हैं अब याद की रफ्तार तेज होनी चाहिए बाबा ने फिर अंडरलाइन किया तेज याद करने वाले का ही उच नाम होगा वही विजे माला का दाना बनेंगे तो कल सुबे हम सभी उठकरके प्यारे बाबा से मीठी मीठी बातें करेंगे मीठी मीठी रूरीहान करेंगे और अपनी याद की यात्रा को तेज करेंगे ताकि विजे माला का दाना बन सकें और सुबह सुबह उठकर के ये विशेश संकल्प करेंगे कि जैसे बाबा ने कहा कि बाप जैसा कोई नहीं वैसा हम बच्चों जैसा भागे शाली भी इस दुनिया में कोई नहीं तो अपने भागे का खुशी का नशे की स्मुर्ती में रहकर के कल सुभे हम अपना अमरित वेला शुरू करेंगे ताकि हमारे सारे दिन की दिन चर्या उसी नशे और खुशी में ही व्यतीत हो अच्छा ओम शान्ती